ध्यान इधर दीजिए, बदलेगा परीक्षा का पैटर्न, पूछे जाएँगे 30 बहुविकल्पीय प्रश्न। Hello friends, welcome to YouTube study. आज की इस वीडियो में यूपी बोर्ड के बच्चों के लिए काफी इंपॉर्टेंट न्यूज लेकर आए हैं, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना है। आप देख सकते हैं जो न्यूज है दैनिक जागरण ई पेपर में आउट हुआ था कि यूपी बोर्ड हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की परीक्षा वर्ष में दो बार होने वाली थी। इस वीडियो में काफी इंपॉर्टेंट न्यूज बताएंगे, तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और शुरू से अंत तक इस वीडियो को देखते रहिए। आप देख सकते हैं यहाँ बताया जा रहा है कि यूपी बोर्ड का बड़ा फैसला होने जा रहा है। अब साल में दो बार होगी यूपी बोर्ड हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की परीक्षा, पूछे जाएंगे 30 बहुविकल्पी प्रश्न। ये कब से लागू होगा, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना है। आप देख सकते हैं जो न्यूज है, आपको मैं बता दूं यहाँ पर डिटेल कि जो न्यूज है 30 जनवरी दो हज़ार इक्कीस सात बजकर तीस ए एम में पब्लिश हुआ था। और यहाँ से मैं डिटेल बताने जा रहा हूँ कि यूपी बोर्ड की हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की परीक्षाएं अब साल में दो बार होंगी। वर्ष 2023 से बोर्ड परीक्षार्थियों को यह मौका दिया जाएगा, यानी कि 2023 से ये जो नियम है लागू होने वाला है। और देख लीजिए कि साल में दो बार बोर्ड परीक्षा होने से विद्यार्थियों को ऐसे विषयों में नंबर बढ़ाने का मौका मिलेगा जिसमें उन्होंने कम विषय मतलब कि अंक पाए हैं। मतलब जिस सब्जेक्ट में उसका नंबर कम आएगा तो दो बार एग्जाम होने से उसका जो नंबर है बढ़ जाएगा। तो आगे और पूरा जानकारी लीजिए। देखिए, माध्यमिक शिक्षा विभाग की ओर से ऊपर यानी कि उप मुख्यमंत्री सचिव आराधना शुक्ला ने बताया कि बोर्ड परीक्षा के सभी विद्यार्थियों को एक समान रूप से एक समान रूप से साल में दो दो परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा। विद्यार्थियां विद्यार्थी बिना किसी तनाव के परीक्षा दे सकेंगे, जबकि कोचिंग के प्रति उनका रुझान भी कम होगा। ठीक है, एक बार परीक्षा अपने निर्धारित समय पर होगी और दूसरी बार यहाँ पर बताया जा रहा है, देख लीजिए, दूसरी बार जो विद्यार्थियों के परीक्षा फल में सुधार के लिए कोई नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत यह बदलाव किया जाएगा। ठीक है, आगे देखिए कि राजकीय माध्यमिक स्कूलों में कक्षा नौ से बारह तक के विद्यार्थियों को अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाने की भी व्यवस्था की जाएगी। माध्यमिक स्कूलों में एक सेशन अंग्रेजी माध्यम का खोल दिया जाएगा। ठीक है, आगे इसमें बताया जा रहा है, इसमें नेक्स्ट जो है टॉपिक कि अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई के लिए विशेष सरकारी प्राइमरी स्कूल चलाए जाए जा रहे हैं। ऐसे में यह विद्यार्थी जब आगे माध्यमिक शिक्षा स्कूलों में पहुंचेंगे तो वहां भी उनके अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई करने का मौका मिल सकेगा। आगे देखिए, इसमें बताया जा रहा है कि इसके साथ ही विदेशी और शास्त्रीय भाषाओं में भी को भी ऑनलाइन पढ़ाने की व्यवस्था की जाएगी। आगे इसमें बताया जा रहा है कि शैक्षिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार कर इसे लागू किया जाएगा। और आगे देखिए, इसमें बताया जा रहा है कि बदलेगा रिपोर्ट कार्ड, ए आई की लेंगे मदद। ए आई क्या है, इसमें पूरा जानकारी लीजिए कि यूपी बोर्ड के सभी स्कूलों में पढ़ रहे विद्यार्थियों को व्यक्तिगत का संपूर्ण मूल्यांकन का रिपोर्ट कार्ड तैयार किया जाएगा। आगे बता दे रहे हैं इसमें कि कक्षा नौ के विद्यार्थियों को नए सत्र दो हज़ार इक्कीस और बाईस से ही नया रिपोर्ट कार्ड तैयार कर दिया जाएगा। इस रिपोर्ट कार्ड में विद्यार्थियों को संज्ञानात्मक, भावनात्मक और इसमें देखिए साइकोमोटर डोमेन के आधार पर उनका मूल्यांकन किया जाएगा, यानी विद्यार्थियों के कार्य करने की गति तथा समझने की विश्लेषण की क्षमता सहित अन्य बिंदुओं का आकलन किया जाएगा। ठीक है, शैक्षिक सत्र 2021-22 से ही इनका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि आई ए आई पर आधारित सॉफ्टवेयर तैयार किया जाएगा। वहीं इंटरेक्ट प्रश्नावली के आधार पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें क्या बताया जा रहा है, पूरा डिटेल जानकारी लीजिए कि बदलेगा परीक्षा का पैटर्न, पूछे जाएंगे 30 बहुविकल्पी प्रश्न। यूपी बोर्ड परीक्षा का पैटर्न भी बदलेगा। हाई स्कूल की परीक्षा का वर्ष 2023 से 23 और आगे बताइए 23 और इंटरमीडिएट की परीक्षा का पैटर्न जो है 2025 से बदल दिया जाएगा। ठीक है, और कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए नया पैटर्न जो है 21 और 22 से ही लागू कर दिया जाएगा। ठीक है, आगे देखिए कि प्रश्न पत्र दो भागों में होगा। पहला जो प्रश्न पत्र होगा वो एक घंटे का होगा। और आगे जानकारी लीजिए कि इस प्रश्न पत्र में 30 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे और उनकी परीक्षा ओ एम आर शीट यानी जो होता है बहुविकल्पी गोला बनाने वाला उस पर कराई जाएगी। और जो दूसरा प्रश्न पत्र है देख लीजिए 2 घंटे का होगा दूसरा प्रश्न पत्र, यानी कि वर्णनात्मक होगा, यानी कि वर्ड में लिखकर उसका देना होगा कॉपी, यह 70 अंकों का होगा। इन प्रश्न पत्रों में उच्चतर चिंतन कौशल के प्रश्न भी रहेंगे। और देख सकते हैं ये जो न्यूज़ है दैनिक जागरण पेपर 30 जनवरी को जाकर आप पढ़ सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.